Hello friends, welcome to career study online coaching series में आपका फिर से एक बार स्वागत है। तो आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं reasoning की सीरीज, और reasoning में सबसे पहला हमने टॉपिक उठाया है venn diagram का, because venn diagram के क्वेश्चंस जो हैं वो सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट हो जाते हैं। फाइव, थ्री से फाइव क्वेश्चंस जो हैं वो venn diagram से आते हैं। तो आप समझ सकते हो कि यहाँ पर फिफ्टीन मार्क्स जो हैं, फिफ्टीन मार्क्स आपके venn diagrams में ही हैं। तो हम सिर्फ एक वीडियो बना रहे हैं venn diagram पर, आपने कॉन्सेप्ट को समझना है और यहाँ पर आपको डिस्क्रिप्शन में एक फाइल मिल जाएंगी जिस, जिसमें आपको नियर अबाउट फिफ्टी क्वेश्चंस होंगे, उनको आपने सॉल्व करना है। तो वहाँ से आपके प्रैक्टिस के लिए भी इनफ क्वेश्चन हो जाएंगे। तो यहाँ पर हम ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, उनमें हमने हर टाइप को डिस्कस करना है और ये समझना है कि किस तरह से हम इनको सॉल्व करते हैं और कौन सा हमने कॉन्सेप्ट लगाना होता है venn diagram के क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए। तो सबसे पहले venn diagram में हम क्या करते हैं, हम रिलेशन को शो करते हैं किसी दो या दो से ज़्यादा क्वांटिटीज के बीच में, ठीक है। अब रिलेशन किस किस तरह से शो किया जाता है, तो पहले क्वेश्चन उठाने से पहले हम venn diagrams को समझते हैं, ठीक है। हमारे पास कोई तीन चीजें हैं, ए, बी और सी। अब मैंने इनको सर्कल से रिलेट करना है, तीनों को मैंने सर्कल से रिलेट कर दिया, ए बी सी। इस तरह से अगर सर्कल लिखे हैं, इस तरह से लिखा है चाहे इस तरह से लिखा है, उसका मतलब क्या है कि ए जो है वो बी से बिल्कुल डिफरेंट है, ठीक है। ए बी से कोई रिलेशन नहीं रखता है, बी सी से कोई रिलेशन नहीं रखता है, यानी कि ए बी सी का आपस में कोई भी रिलेशन नहीं है, ठीक है। अगर हम इस तरह से शो कर रहे हैं, उनको थोड़ा थोड़ा कट कर रहे हैं ए बी सी को, इसका मतलब क्या है, ए का थोड़ा सा रिलेशन बी से भी है और सी से भी है, एंड बी का सेम ए और सी दोनों से है और सी का भी ए और बी दोनों से है, यानी कि जो ऑल थ्री हैं वो थोड़े थोड़े रिलेटेड हैं एक दूसरे से। फिर अगर मैंने ये डायग्राम बनाया है, ठीक है, ए और बी को इकट्ठे रखा, सी को बाहर किया, उसका मतलब है कि अगर ये बाहर वाला ए है और बीच वाला बी है, तो इसका मतलब है कि जो बी है वो कंप्लीटली रिलेटेड है ए से और सी बिल्कुल इनसे डिफरेंट है, ठीक है। फिर अगर मैं रिलेशन रख रहा हूं ये वाला इस तरह से, तो इसका क्या मतलब है कि ए और बी जो है आपस में थोड़े थोड़े रिलेटेड हैं, लेकिन सी से वो बिल्कुल डिफरेंट है, ठीक है। और, और हमारे पास रिलेशन किस तरह से बन सकता है, अगर मैं इस तरह से लिख रहा हूं ए बी सी को, ए बी सी, इसका क्या मतलब है कि ए और सी आपस में बिल्कुल भी रिलेटेड नहीं है, because कहीं भी कट नहीं हो रहे हैं, और बी जो है वो दोनों से थोड़ा थोड़ा रिलेटेड है। फिर हमारे पास अदर केस, केस यहाँ पर क्या बनेगा, अगर मैं तीनों को बीच में लिखता जा रहा हूँ, ठीक है, ये ए हो गया, ये बी हो गया, ये सी हो गया, इसका मतलब है कि ए जो है वो कंप्लीटली डिपेंड है बी और सी पर, बी जो है वो कंप्लीटली डिपेंड है सी पर और थोड़ा सा रिलेटेड है ए से, और जो सी है वो कंप्लीटली तो डिपेंड नहीं है ए और बी पर, लेकिन ए और बी से रिलेशन रखता है, ठीक है। तो इस तरह से भी हम शो कर सकते हैं। फिर अगर मैं इस तरह से शो कर रहा हूं तो इसका क्या मतलब है, अगर ये क्वांटिटी ए है, ये बी, ये सी, तो ए जो है ये मेन क्वांटिटी हो गई और इस दोनों के बीच में यानी कि बी और सी जो है वो कंप्लीटली रिलेटेड है ए से, ठीक है। तो इस तरह से हम शो कर सकते हैं। बाकी हम कुछ अब क्वेश्चंस के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे कि किस तरह से हमने किसको सॉल्व करना है। तो डायरेक्टली क्वेश्चंस पर आते हैं। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, टीचर, पोएट एंड ग्रेजुएट। तो टीचर, पोएट एंड ग्रेजुएट को हम कंपेयर किस तरह से करेंगे, सबसे पहले ये है, यहां पर अगर हम ध्यान से देखें ये प्रोफेशन की बात हो रही है। टीचर जो है कोई पर्सन नहीं, कोई प्रोफेशन होता है। पोएट जो है वो भी पर्सन नहीं है, प्रोफेशन है। और ग्रेजुएट जो है वो भी एक तरह से डिग्री की तरह हम कंपेयर कर सकते हैं। अब हमने इसको कंपेयर करना है, अपना एक माइंड लगाना है, एक लॉजिकल हमने यहाँ पर वे लगाना है कि किस तरह से हम सॉल्व कर सकते हैं। ऑल टीचर्स आर पोएट, हो सकता है ये या नहीं हो सकता है। देखिए इसको आप इस तरह से कंपेयर करना होता है, ऑल टीचर्स आर पोएट, ये मैं हर क्वेश्चन में नहीं लिखूंगा। तो ये करेक्ट होगा या इनकरेक्ट होगा? क्या सारे टीचर पोएट होते हैं? नहीं होते हैं। सम टीचर आर पोएट, तो ये करेक्ट है, करेक्ट है, कुछ टीचर जो है वो पोएट हो सकते हैं। And some teacher are graduate, क्या कुछ टीचर ग्रेजुएट होते हैं या सारे टीचर ग्रेजुएट होते हैं? इस चीज को समझना है थोड़ा। देखिए टीचर जो है वो हम मिनिमम किस क्वालिफिकेशन के आधार पर हम लग सकते हैं टीचर। देखिए टीचर के लिए हमें अगर हम ट्वेल्थ करते हैं, ट्वेल्थ के बाद जेबीटी जो है इस तरह का कोर्स होता है, तो उसके बाद आप टीचर लग सकते हो। तो यहाँ पर जरूरी नहीं है आप ग्रेजुएट होने चाहिए टीचर के लिए, लेकिन ग्रेजुएट हो भी सकते हो आप। तो यहाँ पर थोड़ा थोड़ा रिलेशन है दोनों के बीच। पोएट जो है वो टीचर भी हो सकता है एंड वो ग्रेजुएट भी हो सकता है, ठीक है। उसी तरह से एक ग्रेजुएट जो है वो पोएट भी हो सकता है एंड वो टीचर भी हो सकता है। तो इसको हम रिलेशन किस तरह से शो करेंगे, ये आपस में थोड़े थोड़े रिलेटेड हैं, तो हमने इस तरह से शो किया। इसमें कोई भी टीचर हो सकता है, कोई भी पोएट हो सकता है, कोई भी ग्रेजुएट हो सकता है, ठीक है। सेकंड देखते हैं, टीचर मैन ऑथर। अब टीचर मैन एंड ऑथर में क्या रिलेशन हम शो कर सकते हैं? पहली बात तो ये है कि all teachers are man, true होगा या फॉल्स होगा? फॉल्स होगा। Some teachers are man, because कुछ जो वुमेन है वो भी टीचर हो सकती हैं। सेम कंडीशन टीचर जो है वो ऑथर हो सकते हैं, बिल्कुल हो सकते हैं, एंड मैन जो है वो ऑथर हो सकते हैं, बिल्कुल हो सकते हैं। तो इनके बीच में भी सेम रिलेशन इसी तरह से बन रहा है, ठीक है। टीचर जो है वो मैन भी हो सकते हैं और वो ऑथर भी हो सकते हैं। सेम कंडीशन मैन जो है वो टीचर भी हो सकते हैं, वो ऑथर भी हो सकते हैं, और सेम कंडीशन हमारे पास ऑथर जो है वो टीचर भी हो सकता है, वो मैन भी हो सकता है, ठीक है। तो थोड़े थोड़े रिलेटेड थे ये। नेक्स्ट हमारे पास है tennis fan, cricket player and students.
देखिए, एक टेनिस फैन जो है वो क्रिकेट प्लेयर हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है कि कोई क्रिकेट प्लेयर है उसको टेनिस अच्छा लगता हो, ऐसा भी हो सकता है, और वो स्टूडेंट भी हो सकता है। सेम कंडीशन क्रिकेट प्लेयर जो है वो टेनिस फैन भी हो सकता है, वो स्टूडेंट भी हो सकता है, और स्टूडेंट जो है वो क्रिकेट भी खेल सकता है, वो टेनिस का फैन भी हो सकता है। तो सेम कंडीशन यहाँ भी यही आएगी, ये आपस में तीनों थोड़े थोड़े रिलेटेड हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, रोज फ्लावर एंड लोटस। देखिए रोज जो है वो क्या है, एक तरह से वो एक फ्लावर की ही एक किस्म है, ठीक है, और लोटस जो है वो भी फ्लावर की एक किस्म है। रोज जो है वो गुलाब का आ गया और लोटस जो है वो कमल का फूल आ गया। तो यहाँ पर दोनों ही फूल हैं और फ्लावर जो है वो सबसे बड़ी क्वांटिटी आ जाएगी। तो हम इसको किस तरह से शो करेंगे, ये हमारा फ्लावर हो गया, उसके बीच में ही रोज आएगा, उसके बीच में ही लोटस आएगा, लेकिन रोज एंड लोटस को हमने अलग अलग रखा है। क्यों रखा है अलग अलग? बिकॉज इनका आपस में कोई भी रिलेशन नहीं है, ठीक है। तो ये आपने थोड़ा ध्यान रखना है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है tiger four footed and elephant. तो सबसे बड़ी क्वांटिटी क्या है यहाँ पर? टाइगर फोर फुटेड होता है, बिल्कुल होता है। एलिफेंट फोर फुटेड होता है, बिल्कुल होता है। अब फोर फुटेड में क्या सिर्फ टाइगर और एलिफेंट है? नहीं, इसमें बाकी भी होते हैं। तो हमने क्या किया, हमने फोर फुटेड लिया, उसमें एक हमने टाइगर को बनाया, एक हमने एलिफेंट को बनाया। टाइगर और एलिफेंट में कोई रिलेशन है? नहीं है। टाइगर और एलिफेंट में कोई रिलेशन नहीं है। तो यहाँ पर क्या आएगा, फोर फुटेड, बीच में टाइगर आ गया हमारे पास एंड एलिफेंट, लेकिन टाइगर और एलिफेंट हमने अलग अलग बनाए। और ये जो बाकी रिमेनिंग स्पेस होता है, इसका क्या मतलब होता है कि अभी, अभी हमारे पास फोर फुटेड में और भी काफी सारी क्वांटिटीज हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास males, fathers and human beings. देखिए males, fathers and human beings में क्या रिलेशन होगा? सबसे बड़ी क्वांटिटी क्या है इसमें? ह्यूमन बींग्स, तो ह्यूमन बींग्स को हमने बाहर रखा। ह्यूमन बींग्स में मेल्स आते हैं तो हमने मेल्स इस तरह से बना लिया, और ऑल फादर्स आर मेल, ठीक है, ट्रू होगा ये, ऑल फादर आर मेल. ये हम नहीं बोल सकते कि ऑल मेल आर फादर, तो वो गलत हो जाएगा, लेकिन ऑल फादर आर मेल, तो मेल हमने बड़ी क्वांटिटी बाहर रखी, फादर को हमने बीच में रखा, ठीक है, इस तरह से बन जाएगा ह्यूमन बीइंग, उसके बीच में मेल्स हैं एंड उसके बीच में फादर। नेक्स्ट है steel, wood and building materials. तो बिल्डिंग मटेरियल सबसे बड़ी क्वांटिटी हो गई, तो हमने बिल्डिंग मटेरियल रखा यहाँ पर, उसके बीच में हमने स्टील को भी बना लिया, उसके बीच में हमने वुड को भी बना लिया, बिकॉज स्टील एंड वुड में आपस में कोई भी रिलेशन नहीं है। नेक्स्ट है हमारे पास डॉक्टर्स, टीचर्स एंड इंजीनियर्स। अब इस चीज को हमने कंपेयर करना है। अब यहां पर दो कंडीशंस बनती हैं।
एक कंडीशन क्या बनती है, डॉक्टर जो है, अगर हम बाय प्रोफेशन देखें तो डॉक्टर टीचर हो सकता है और इंजीनियर टीचर हो सकता है। सेकंड, अगर हम बाय प्रोफेशन देखें, डॉक्टर एक अलग प्रोफेशन है, टीचर एक अलग प्रोफेशन है एंड इंजीनियर एक अलग प्रोफेशन है। तो ये वाला बनाएंगे हम अगर हम उस कंडीशन के हिसाब से देखें। लेकिन अगर हम ये देखें कि कोई टीचर है, टीचर डॉक्टर भी हो सकता है, टीचर इंजीनियर भी हो सकता है, लेकिन एक डॉक्टर इंजीनियर नहीं हो सकता, बिकॉज डॉक्टर जो है वो एक अलग लाइन है, इंजीनियरिंग जो है वो एक अलग लाइन है। तो इसमें से आपको सिलेक्ट करना है कि करेक्ट कौन होगा। तो यहां से जो आपके लिए बेस्ट है वो कौन सा होगा, बिकॉज डॉक्टर जो है वो टीचर हो सकता है एंड इंजीनियर जो है वो टीचर हो सकता है, लेकिन डॉक्टर और टीचर अलग अलग है। तो ये ये वाला आपने करेक्ट करना है, ये हमारा गलत होगा इस कंडीशन में। फिर है doctor, human beings and married people. सबसे पहले ह्यूमन बीइंग आएगा, बड़ी क्वांटिटी कौन है, ह्यूमन बींग्स की। उसके बाद डॉक्टर्स। अब क्या डॉक्टर मैरिड पीपल हो सकते हैं? बिल्कुल हो सकते हैं। और मैरिड पीपल डॉक्टर हो सकते हैं? हो सकते हैं, लेकिन जरूरी नहीं है कि सारे ही डॉक्टर जो है वो मैरिड पीपल हो। All doctors can not be married people. Therefore हमने ये वाला बनाना है कि डॉक्टर जो है वो मैरिड पीपल भी हो सकते हैं, लेकिन सारे के सारे ह्यूमन बीइंग होंगे। नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, काफी बार ये क्वेश्चन आता है, इसमें हमें काफी प्रॉब्लम्स रहती हैं कि इसको किस तरह से सॉल्व करें। तो क्वेश्चन है थीफ, क्रिमिनल एंड पुलिस। देखिए सबसे पहला तो ये है कि पुलिस तो साइड में ही हो गया, बारी सिर्फ थीफ एंड क्रिमिनल में हमने सोचना है कि थीफ और क्रिमिनल में क्या रिलेशन बनाए। तो थीफ जो है, चोर जो है वो एक क्रिमिनल ही है, बिकॉज चोरी, चोरी करना एक क्राइम है। तो उसकी वजह से हम क्या लिखेंगे कि क्राइम जो है वो बड़ी क्वांटिटी है, उसके बीच में थीफ आएगा। ठीक है, क्रिमिनल जो है वो बड़ी क्वांटिटी हो गई, उसके बीच में थीफ आ गया, तो पुलिस को हमने साइड में रखा। तो इस तरह से आप इसको बना सकते हो। अब आपके पास नेक्स्ट है मेल्स, कजन्स एंड निफ्यूज। तो मेल्स, कजन्स एंड निफ्यूज में सबसे बड़ी क्वांटिटी कौन सी है? पहली बात तो हम ये नहीं बोल सकते कि इसमें कोई कंप्लीटली डिपेंडेंट है। हम पहले एक बना लेते हैं मेल्स को, ठीक है, हमने मेल्स को बना लिया। अब कजन्स एंड निफ्यूज में कौन आएगा? अब मेल्स के बाद कजन एंड निफ्यूज को अगर हम देखेंगे तो निफ्यूज में कौन आते हैं? निफ्यूज में all nephews are males, because जितने भी निफ्यूज होते हैं निफ्यूज मेल को ही बोलते हैं। तो यहां पर हम क्या बोल सकते हैं कि मेल्स के बीच में आ जाएगा निफ्यूज। इसको हमने इसके बीच में रखा है, ये हमारे पास बाहर वाली क्वांटिटी है। कजन कौन है? कजन जो है वो मेल भी हो सकते हैं, फीमेल भी हो सकते हैं। तो इसको किस तरह से हम यहाँ पर ऑक्यूपाई करेंगे? कजन जो है उसको अपने मेल के साथ इंटरफेयर करना है। कजन जो है वो मेल भी हो सकता है, वो फीमेल भी हो सकती है।
ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास है इंडिया, बिहार एंड वर्ल्ड। तो आई थिंक इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, इस तरह की कंडीशंस हमारे पास आ चुकी हैं। वर्ल्ड, उससे छोटा इंडिया एंड उससे छोटा बिहार, ठीक है। बिहार जो है वो कंप्लीटली इंडिया में है और इंडिया जो है कंप्लीटली वर्ल्ड में है। अर्थ, सी एंड सन, काफी इंपॉर्टेंट है ये अर्थ, सी एंड सन। देखिए सबसे पहले क्या आएगा, पहले आएगा अर्थ। अर्थ के बीच में ही सी है, अर्थ के बीच में ही सी है और सन जो है वो अलग क्वांटिटी एंटिटी है यहाँ पर, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास है dog, animal and pet animal. Dog, animal and pet animal. सबसे पहले तो देखिए अगर एनिमल की बात करें, ये टोटल एनिमल हो गए, उसके बीच में ही पेट एनिमल आएंगे, क्योंकि टोटल एनिमल्स हैं, एनिमल्स की ही एक एंटिटी है पेट एनिमल। ये नहीं हम बोल सकते कि एनिमल अलग होते हैं, पेट एनिमल अलग होते हैं। हमने ये एनिमल रखे, ये कंडीशन हमारी पेट एनिमल की है, ये हमारे वाइल्ड एनिमल्स आ गए या बाकी जितनी भी कैटेगरीज होंगी। सेकंड आता है डॉग। तो डॉग जो है वो एनिमल तो है, लेकिन वो पेट एनिमल है या वाइल्ड है, किस तरह का रखेंगे हम इसको। तो डॉग जो है वो जंगली भी होते हैं और पालतू भी होते हैं, तो हम इसको इस तरह से इंटरफेयर करेंगे। ये हमारा एनिमल, इसके बीच में पेट एनिमल, इसके बीच में और इसके साथ इंटरफेयर करता हुआ डॉग, ठीक है। हॉकी, फुटबॉल एंड क्रिकेट, सीधा सीधा गेम लिखा है हॉकी, फुटबॉल एंड क्रिकेट। तो हॉकी अलग चीज़ है, फुटबॉल अलग चीज़ है, गेम और क्रिकेट जो है वो अलग चीज़ है, ठीक है। उसके बाद है हमारे पास dog, sorry day, hour and second. Day, hour and second में क्या रिलेशन आएगा हमारे पास? सबसे बड़ी क्वांटिटी क्या है? डे, उससे छोटा आवर्स एंड सबसे छोटी क्वांटिटी क्या है? सेकंड। और तीनों ही आपस में रिलेटेड है। सेकंड्स जो है वो कंप्लीटली रिलेटेड है आवर्स में, बिकॉज सेकंड से मिलकर आवर्स बनेगा और आवर्स से मिलकर ही डे बनेगा, ठीक है। उसके बाद है टेबल, चेयर एंड फर्नीचर। तो सबसे बड़ी क्वांटिटी क्या आ गई? फर्नीचर, बिकॉज फर्नीचर एक कैटेगरी है जिसमें चेयर और टेबल दोनों आ जाएंगे, लेकिन चेयर और टेबल को हम आपस में इंटरफेयर नहीं कर सकते हैं, वो अलग अलग चीजें हैं, ठीक है। पेज, पैराग्राफ एंड पेन। तो पेज, पैराग्राफ एंड पेन में क्या रिलेशन आएगा? देखिए सबसे पहले पैराग्राफ आएगा, उसके बीच में ही पेजेस, सॉरी सबसे पहले हमारे पास पेज आएगा, पेज के बीच में पैराग्राफ है, ठीक है। पेज है, पेज के बीच में पैराग्राफ होगा एंड पेन जो है वो अलग क्वांटिटी है, ठीक है। पेज है, पेज के बीच में पैराग्राफ है एंड पेन जो है अलग क्वांटिटी है। और कंडीशन ये भी हो सकती है आपके पास पेज, पैराग्राफ एंड पेन के लिए, पेज जो है पैराग्राफ हो सकता है कंप्लीटली किसी पेज पर ना हो, और पेन जो है अलग क्वांटिटी है। तो अगर इस तरह से कंडीशन है कि पेज के बीच में पैराग्राफ होगा और पेन अलग है, पेज जो है वो हो सकता है पैराग्राफ थोड़ा पेज पर हो, थोड़ा सेकंड पेज पर हो और पेन जो है वो अलग है, तो ये वाला गलत होगा, ये करेक्ट है। बिकॉज चाहे वो सेकंड पेज पर है लेकिन होगा तो पेज पर ही, ठीक है। पैराग्राफ जो है चाहे फर्स्ट पेज के बाद वो ओवर कर गया तो सेकंड पेज पर चला गया, लेकिन है तो वो भी पेज, तो ये वाली कंडीशन नहीं आएगी, ये वाली कंडीशन आएगी। नेक्स्ट है अर्थ सी एंड माउंटेन। तो अर्थ सी एंड माउंटेन में क्या रिलेशन आएगा? सबसे बड़ा यहाँ पर क्वांटिटी है अर्थ, और ये रिसेंटली आया हुआ था एग्जाम में, तो आपने इसको देख लेना है कि इस तरह का लेवल होता है। ये जितने भी क्वेश्चंस हैं यहाँ पर, ये थोड़ा आपने ध्यान दे लेना है, ये afcat में पूछे हुए हैं। पहले लास्ट के फाइव इयर्स के अगर हम एग्जाम उठाएंगे तो उनमें ये क्वेश्चंस आए हुए थे, तो उसी बेसिस पर हमने इनको सॉल्व किया है ताकि आपकी तैयारी जो है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से हो जाए और आपको लेवल पता लग जाए कि कितना ज़्यादा मुश्किल है या ज़्यादा ईजी है। तो सिंपल सा, ज़्यादा मुश्किल नहीं है venn diagram के क्वेश्चंस, आसानी से आप कर सकते हो, बस आपको मीनिंग्स क्लियर होने चाहिए इनके, ठीक है। अब जैसे अर्थ सी एंड माउंटेन, तो सबसे बड़ा हमने अर्थ लिया, अर्थ के बीच में सी है एंड अर्थ पर ही माउंटेन है, लेकिन सी और माउंटेन जो है वो अलग अलग है, ठीक है। उसके बाद है tiger, four footed and elephant, तो सबसे बड़ी क्वांटिटी आ गई फोर फुटेड, उसके बीच में टाइगर, उसके बीच में एलिफेंट, तो टाइगर और एलिफेंट को हमने अलग अलग रखा, फोर फुटेड जो है वो बड़ी क्वांटिटी आ गई। अब जैसा हमने ये क्वेश्चन किया था अर्थ सी एंड माउंटेन, अगर यहां पर ये होता 21, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, अर्थ, फिर हमारे पास माउंटेन होता, फिर हमारे पास फॉरेस्ट होता, बिकॉज ये क्वेश्चन आया हुआ था afcat के ही एग्जाम में, अर्थ माउंटेन एंड फॉरेस्ट। तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे? सबसे मेन क्वांटिटी आ गई अर्थ की, फिर हमारे पास माउंटेन है, तो माउंटेन जो है वो अर्थ पर ही होंगे। अब फॉरेस्ट की बात आती है कि फॉरेस्ट जो है अर्थ के तो बीच में ही होंगे, लेकिन माउंटेन और फॉरेस्ट में क्या रिलेशन है? माउंटेन के ऊपर फॉरेस्ट हो सकते हैं और नहीं भी हो सकते हैं, ठीक है। कुछ आइस माउंटेन होते हैं, कुछ फॉरेस्ट माउंटेन होते हैं, कुछ सिंपल माउंटेन होते हैं जहां पर कुछ भी नहीं होता है। तो माउंटेन और फॉरेस्ट का रिलेशन है बिकॉज माउंटेन के ऊपर फॉरेस्ट भी हो सकते हैं, लेकिन जरूरी नहीं है कि कंप्लीटली हो, तो हमने थोड़ा सा इसको रिलेट करना है, ठीक है। तो इस तरह की कंडीशंस बनती हैं। तो ये हमने कुछ यहाँ पर क्वेश्चंस जो है वो डिस्कस किए हैं। आपके पास प्रैक्टिस सेट है, आप डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहां पर आपको प्रैक्टिस सेट मिलेगा, 50 क्वेश्चंस है, उनको सॉल्व कीजिए और वहां पर ए बी सी डी से जी एच तक आपके ऑप्शंस होंगे। ऑप्शंस के अकॉर्डिंग कोई भी आपका डाउट है या venn diagram का आपका कोई अदर क्वेश्चन है कहीं से भी, तो आप उसको यहाँ पर कमेंट कीजिए, हम उसको जरूर सॉल्व करेंगे। तो reasoning के हमारे फर्स्ट ही लेक्चर में नियर अबाउट 4 से 5 क्वेश्चन जो है वो कवर हो चुके हैं।
तो reasoning हम इसीलिए स्टार्ट नहीं कर रहे थे अभी because हमें पता है कि reasoning के स्पेसिफिक टॉपिक है कि वहां से ही क्वेश्चन आएगा, तो reasoning हम एक वीक में हम आसानी से कवर कर सकते हैं। तो फिलहाल हमने venn diagram जो है वो कवर कर लिया है। इससे रिलेटेड कोई भी डाउट होगा तो आप कमेंट सेक्शन में लिखिए, कोई भी क्वेश्चन है आपका तो हम वहीं पर उसको सॉल्व करके देंगे। नेक्स्ट टाइम मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you.